जब ये कहा जाता था ये पूल पत्ती खा के कोई इलाज होता है रिक्रोस इंटरामाइसिन मेटा सिंखाओ वाधुनिक बनो नई नई मेडिसिन्स खाओ आज पचास साल के अंदर हम आ गए गो बैक टू हर्बल मेडिसिन्स तो भई तब सही थी साइंस याब सही है हम तो तब भी वही थे आज भी वही हैं आप बदल गए हैं और इस बदलाव को अब हमें विश्व को सीकार करवाने की आवशक्ता है बजाए इसके कि हम उनके हिसाब से अपनी व्याक्षा करने का प्रयास करें अब मैं एक अन्य उधारन आपके ध्यान में डालना चाहूँगा और शदियों के बारे में तो जैसा हमारे कई सम्मानित वक्ताओं ने बताया बहुत से उधारन उपलब्ध हैं चरक से लेके और धन्मंतरी जी तक परन्तु जिसको सबसे बड़ी उपलब्धी माना जाता है वेस्ट की सरजरी सरजरी का जितना डिटेड आयुर्वेद में उपलब्ध है सुशुप सहिता में 180 चैप्टर है 1100 डिजीजेज हैं 121 इंस्टूमेंट्स हैं 650 मेडिसिन्स हैं इनिमल प्लांट और केमिकल सारे सोर्से से हैं और 300 से उपर प्रोसीजर्स हैं और इतना ही नहीं शायद कुछ लोगों को सुनने में आठपटा लगे परन्तु हडपा सिविलाइशन जिसे आज हम सिंदु सारस्वत सभिता कहते हैं उसके एक्सकेवेशन में और हडपा सिविलाइशन सेकेंड मिलिनियम से अवेलेबल और आज भी पाकिस्तान के पंजाब प्रॉविंस के म्यूजियम में आज जाईए तो पाचवी सिताद्दी इसापूर के सर्जिकल इंस्टूमेंट रखे हैं और पूर्व लोकसभा द्यक्ष मीरा कुमार जी जब गई थी तो 2012 में उनके अख़बारों ने इसको रिपोर्ट भी किया था यह तो मैं सिर्फ ये कहने का प्रयास कर रहा हूँ कि जो सर्जरी जिसको बहुत बड़ा अचीब्मेंट माना जाता है एक तथ्य और आपके माध्यम से सदन के समक्ष रखना चाहूँगा कि लोग कहते हैं प्लास्टिक सर्जरी लंडन से निकलने वाली एक बड़ी फेमस मैगजीन जिसका नाम था दे जेंटिलमेन 1794 में उसमें दो डॉक्टर्स टॉमस क्रूजो और जेमस पेंडिल ने बाकाइदा एक आर्टिकिल लिखा उसमें क्या लिखा कि भारत के पूने में ये लंडन में छपी हुई मैगजीन है 1794 और वो लिख रहे हैं भारत के पूने में 1793 में एक व्यक्तिकी नाक कट गई थी और उस नाक को जोडने की प्रक्रिया उन्होंने देखी आयरवेदिक सिस्टम से and that was successfully done ये उन्होंने रिसर्च पेपर पब्लिश किया और बज़ेदार बात ये है कि उन्होंने ये लिखा कि पूने में अपना advanced source of knowledge था हम कहीं न कहीं किसी न किसी कारण से उसे पीछे छोड़ते चले गए और सिर्व ये भी एक कहना चाहूंगा ही आयरवेद कोई separate subject नहीं था जिसको वो medicine science से create relate करते है आयरवेद जैसे हमारे आज zoology, botanic, chemistry एक sequence है physics, chemistry, math, subject का group है वैसे ही तीन subject के group में से एक आयरवेद था जो बड़ा विवस्थिस branch of knowledge था वो था क्रशी, पाक्षास्त्र और आयरवेद क्रशी means how to grow पाक्षास means how to cook and आयरवेद means how to get the medicinal values और उन सारी values को हम अच्छी तरीके से समझे और यदि हम उन चीजों को समझ पाए तो आज एक और चीज़ में हमें बहुत लाब भिलेगी इस structure mechanism से सरकार लाई है आज intellectual property को लेकर बहुत सारे विवाद है यदि आ आयरवेद के ग्रंथ हमारे प्रभावी स्थिती में थे उन्होंने हमें नीम के पेटेंट से हल्दी के पेटेंट से तुलसी के पेटेंट में मदद की मगर आज तक भारत सिर्फ प्रतिक्रियात्मक रहा कि जब दूसरे ने पेटेंट कराया तब हम जाकर खड़े हुए नहीं जी ये तो हमारा है यदि हम ये प्रभावी मेकनिजम जो सरकार ने बनाया है इसके द्वारा हम अब प्रो एक्टिव होकर कह सकते हैं कि ये सारे पेटेंट्स हमारे हैं तो ट्रेड रिलेटेड इंटेलेक्ट्वल प्रॉपर्टी में भी आप समझ लीजे इसका एक बहुत अच्छा लाब हमें फ्यूचर में मिलने वाला है और अन्त में मैं ये कहना चाहूंगा कि बहुत सी ऐसी बहुत सी ऐसी दवाएं हैं जिसकी तरह अगर हम ध्यान दें तो अगर हम केवल उनका साइंटिफिक नाम पढ़ ले तो हमें बहुत कुछ आसानी से समझ में आ जाता है जैसे हर्दय के लिए अरजुन होता है आप अरजुना रिष्ट और अरजुनासव आपने सुना होगा यदि आपने केवल उसकी बोतल देख ली हो तो उसकी बोतल पे उसका साइंटिफिक नाम क्या लिखा है टर्मिनेलिया अरजुना वो हार्ट के लिए प्रूवेन है और नेम इस टर्मिनेलिया अरजुना तो ये अपने आप में इस बात को दर्शाता है कि जो हम कह रहे थे अब छोटी सी बात कौमन भाशा में तुलसी के लिए होली बेसिल शब्द प्रियोग होता है अब होली शब्द तो अंग्रेजी ने दिया है हमने तो नहीं दिया है पिर भी कहीने कहीने स्वीका रोकती है कि इसके अंदर कुछ महत्वपूर्ण चीज है उधारण के लिए जिन जिन वरिस्पतियों को हमारे अहां स्वास की दिर्ष्टी से और पूजा की दिर्ष्टी से भी महत्वपूर्ण वाना गया पीपल का वरक्ष पीपल के वरक्ष को खोली फिक कहते हैं मगर उसका साइंटिफिक नाम क्या है फिक्यियस रेलिजियोसा रेलिजियन है साब उसमें वो बता रहा है फिक्यियस रेलिजियोसा यानि वो मान रहें कि धार्मिक दिर्ष्टे पवित्र माने जाने वाला ये जो पौधा है ये जो पेड़ है इसके अंदर बहुस सारे मेडिसिनर गुण है तो आन्त में सिर्फ ये कहना चाहूंगा कि देखे इसमें गर्व करने की आवशक्ता है सिर्फ इसी लिए नहीं कि यह आयू का विज्ञान है कल विने सास्र बुद्धे जी ने हम लोगी तरफ से जब शुरुवात करते हुए कहा था तो उन्होंने एक बात कही ते न गर्व से कहो हम हैं किसी दूसरी चीज के लिए कहा था वो मत कही है क्योंकि जब कहा जाए गर्व से कहो हिंदू हैं तो ठीक नहीं लगता इसलिए कहो गर्व से कहो हैं मगर मैं कहना चाहूंगा आयूरवेद अथरवेद का हिस्सा है अथरवेद is a religious text nowhere in the world you can find medical